आज से करीब 4 बिलियन साल पहले लाइफ की शुरुवात होती है धर्ति इन में से एक स्पीशीज होती है होमो सेपियन्स की भी यानी इनसान क्या ये विडियो आपके लिए है? अगर आप एविडेंस और अकल पर चीजों को समझते हैं तो हाँ पहले ज़रा ये सुनिए ये कुछ ऐसी स्पीशीज के नाम है जो इनसानों के सबसे करीबी पूबच रहे इनसानों का और चिंपांजीज का 99% डियने मैच होता है इन में से एक स्पीशीज होती है होमो सेपियन्स की भी यानी इनसान वैसे तो धुरूवराटी एक जाने माने रिसर्चर और यूट्यूबर हैं लेकिन उनकी हालिया एविलूशन थियूरी सीरीज में कई चीजे ऐसी हैं जो सुनने में तो लॉजिकल लगती हैं पर एक्चुल में ऐसा है नहीं एविलूशन थियूरी में जो बात हमेशा से कॉंट्रोवर्शल रही है वो यह है कि इनसान बंदर से बना है यह कोई रिलीजियस डिबेट नहीं है यह प्योर साइंटिफिक फैक्स पर बनी वीडियो है और मैं हूँ फिफ्टी टीवी दूफ कहते हैं कि थियूरी कोई नजरिया नहीं होता बलके उसके पीछे एविडन्स मौजूद होता है इसलिए साइंटिफिक थियूरी का मतलब एक्चुली फैक्स होता है एविलूशन सिर्फ एक थियूरी ही नहीं बलकि एक फैक्ट भी है जब हम थियूरी शब्द का प्रयोग करते हैं आपर उसका मतलब है एक साइंटिफिक थियूरी एक साइंटिफिक थियूरी तभी बनाई जाती है जब हमारे पास भरपूर एविडन्स यहां मौजूद हो लेकिन नहीं यह सरासर गलत है साइंटिफिक थियूरी कोई फैक्ट नहीं होती बलकि यह फैक्ट्स की एक्स्प्लिनेशन होती है जो मुक्तलिफ साइंटिस्ट अपने अपने नॉलिज के मताबिक करते हैं इसलिए अकसर थियूरी इस बाद में घलत भी थाबित हो जाती है तो फिर मिसाल लीजिए साइंस की दुनिया में एक लंबे अर्से तक वाइटल फोर्स थियूरी वैलिड मानी जाती रही है यानि और्गैनिक कमपाउंड लेबार्टरी में तैयार नहीं किये जा सकते ये सिर्फ जानदारों में बनते हैं जैसे के यूरीन और दूसरे केमिकल वगएरा इन्हें बनाने के लिए एक खास तरह की पावर चाहिए होती है जिसे वाइटल फोर्स कहा जाता था लेकिन हुआ क्या आज वो थियूरी गलत साबित हो चुकी है क्यूंके सैक्डों हजारों नहीं लाखों और गैनिक कमपाउंज लिबाटरी में तयार किये जा रहे हैं पूरी मेडिसन इंडिस्ट्री इन्हीं और गैनिक कमपाउंज पर खड़ी है ऐसे सवाल अकसर उठाए जाते हैं लोगों के दुआरा कुछ लोग तो एविलूशन को ही नकार देते हैं कहते हैं कि ये जूट इसलिए बड़ी हैरानी की बात है कि आज के दिन भी कुछ लोग एविलूशन को सच मानते नहीं है एविलूशन सिर्फ एक थियोरी ही नहीं बलकि एक फैक्ट भी है बात चुनके दुरूशन की है इसलिए एक मिसाल और देख लीजिए ये बात है फादर आफ मॉडरन फिजिक्स आइन स्टाइन की थियोरी आफ एस्टेटिक यूनिवर्स की इस थियोरी के मताबिक ये यूनिवर्स मुकमल तयार हो चुकी है आगे नहीं बढ़ रही और अब अपनी जगा पर इस्टेटिक यानि रुकी हुई है थियोरी तो गलत साबित हो चुकी और ये बात तकरीबन तै है कि यूनिवर्स अब भी एक्सपेंड कर रही है थियोरी के गलत साबित होने की कई मिसाले मौजूद है इसलिए थियोरी फैक्ट नहीं है लेकिन सवाल ये उठता है कि अगर इनसान बंदरों से आये तो आज के दिन भी हमें बंदर क्यों देखने को मिलते हैं कि सारे बंदर चिम्पांजी और गोरिलाज ये इनसानों में एवॉल्फ क्यों नहीं हो गए नहीं सवाल ये नहीं है बलके सवाल ये है कि बंदर और इनसान के बीच जो इवॉल्फ होते हुए लोग थे वो कहां हैं उनके फॉसिल्स क्यों नहीं मिलते एक किनारे पर बंदर और एक किनारे पर इनसान दिखा कर आप कहते हैं कि बंदर इवाल्व होकर इनसान बन गया यह वो जानवर जो कि आज के दिन जिन्दा है और इनसानों के सबसे ज्यादा करीब है चिंपांजी, गोरिलाज, उरांगुटांस और बोनोबोस यह सारे ग्रेट एपस इनसानों के साथ मिलकर एक साइंटिफिक कैटिगरी का हिस्सा है जिने हम होमिनिट्स कहते हैं तो फिर वो कहां है जो आधा बंदर और आधा इनसान था एवोलूशन लाखों साल का प्रोसेस है इन लाखों सालों में मरने वाले वो स्पेशीज जो बंदर से इनसान बनते बनते मर गए उनके फॉसिल्स क्यों ना आज तक मिल सके हैं लेकिन जरा रुकिए पहले दुरूफ सर की एवोलूशन थियोरी को थोड़ा और समझते हैं और फिर आपको तफसील से समझाते हैं और इसे कनेक्शन बताया जाता है आज के दिन सारी मचलियों और लैंड वर्टिब्रेट्स के बीच में 368 मिलियन येर्स पहले एमफिबियन्स की डेवलप्मेंट शुरू होता है फिर एविलूशन होती है रेप्टाइल्स की सांप टर्टल्स अलिगेटर्स क्रोकडाइल्स यानि गुरूफ सर के मताबिक मचली से छिपकली छिपकली से सांप और सांप से मगरमच बना है और वो यहां रुकते नहीं बलके आगे कहते हैं कि उसी मचली से मेंड़क भी बना मेंड़क इवॉल्व हुआ वो मैमल्स बने मैमल्स में आगे चलकर प्लेसेंटल और मार्सेपिल्स बने यानि बिल्ली शेर कैंगरू सभी उसी एक मचली से बने और इसी तरह डॉल्फिन और इनसान के एंसेस्टर्स भी एक ही हैं इसका मतलब है कि डॉल्फिन और इनसानों का एक कॉमन एंसेस्टर रहा होगा जो जमीन पर रहता था देखा आपने दुरुफ सर ने ऐसा हो सकता है और ऐसा ही हुआ है का फर्क कितनी आसानी से मिटा दिया आज तक ऐसा कुछ नहीं मिला है जो आदी मचली और आदी छिपकली हो ऐसा ही कुछ दुरुफ सर ने इंसानों के एवलूशन में किया है सारे चिंपांजी, गोरिला, बंदरों और इंसानों के पूरवज एक ही रहे हैं और वो पूरवज आज के दिन जिन्दा नहीं है यानि इंसानों और बंदरों के एंसेस्टर्स एक ही थे लेकिन वो मर गए सवाल ये है कि मरने के बाद उनके फॉसिल्स कहां गए जब डाइनसौर्स के फॉसिल्स मिल चुके हैं तो उनके क्यों नहीं धुरोव सर, ये सारी थियूरी उन similarities की बुनियाद पर बना रहे हैं जो इनसानों और बंदरों में पाई जाती हैं हम सारे हومनिट्स में बोहत सारी similarities हैं जैसे कि हम में से किसी की भी कोई पूँच नहीं होती। या फिर हम सब में बाइपेटलिजम देखने को मिलता है। च्योंकि पूँच तो रीच की भी नहीं और वो भी दो पैरों पर चलता है। ये ग्रेट एप्स हाला कि इंसानों की तरह बोल नहीं सकते लेकिन ये human sign language ज़रूर समझ सकते हैं। तोता इंसानों की तरह बोल लेता है। इन्हें ट्रेन किया जा सकता है। ट्रेन तो डॉक्स को भी किया जा सकता है। इवन शेर को भी। इन्हें भी टीवी देखना पसंद है और जब इन्हें गुदगुदी करी जाती है तो इनके मुँसे भी हसने जैसी अवाजे निकलती हैं और हसते तो ये भी हैं तो क्या ये भी हमारे रिलेक्टिब्स हैं? दूर्व सर अपनी थियोरी में सबसे इंपॉर्टन कुछ सवाल ऐसे ही छोड़ गए है जैसे कि अगर बंदर ने इवाल्व होकर इन्सान बनना शुरू किया था तो अब ये एवलुशन रुक क्यूं गया है? बंदर अब इन्सानों में इवाल्व क्यूं नहीं होते? इन्सान इन्सानों से ही पैदा होते हैं क्या इस दुनिया में आज तक कोई इन्सान ऐसा गुजरा है जो पैदा तो बंदर से हुआ मगर इवाल्व होकर इन्सान बन गया? शायद नहीं बलके यकीनन नहीं एक और एहम सवाल ये है कि जो इस्पेशी इवाल्व होकर कुछ और बनना शुरू हो जाती है उसे बिलाखर एवलूशन कंप्लीट होने पर मुकमल तबदील हो जाना चाहिए लेकिन बंदर, चिंपैंजी, गौरीला आज तक वैसे ही हैं दुरूफसर खुद यही बताते हैं कि एवलूशन इसी लिए होता है कि इस माहौल में सर्वाइफ करना मुश्किल होता है तो वो बदल जाते हैं ताके जिन्दा रहे, ना बदले तो मारे जाएंगे जो बंदर नहीं बदले वो जिन्दा क्यों रहे और अगर जिन्दा रह सकते थे तो बदले क्यों ये और इस जैसे बहुत से सवाल अभी बाकी हैं जैसे के ये उस वक्त कोई जीन्स नहीं थी, कोई डिने नहीं था बस कुछ free floating nucleotides थे जो एक RNA में assemble हो गए इस RNA ने एक molecule बनाया PTC नाम से और ये self organize कर गया जिससे ये फूका बना हम सब का ये पहला ancestor है दुरूफ सर, शायद evolution और creation को confuse कर रहे हैं evolve होने के लिए पहले create होना जरूरी है और जब मसली create हो सकती है तो मेंडग भी अलग create हो सकता है बंदर अलग create हो सकता है तो इनसान भी अलग create हो सकता है और इन सब created species में अलग-अलग evolution भी मुमकिन है इसलिए हमने वीडियो के शुरू में आपको बताया था कि theory एक explanation है एक fact की कई explanations मुमकिन है और है theory of evolution के बारे में दूसरी explanation क्या है ये देखिए हमारी दूसरी वीडियो में